Hello guys, welcome to Piyush PCS और आज हम लोग देख रहे हैं इतिहासकालीन प्रमुख तथ्य। आज का टॉपिक है नील दर्पण। चलिए देखते हैं। नील दर्पण बांग्ला भाषा में लिखा गया एक प्रसिद्ध नाटक है, जिसके रचनाकार दीनबंधु मित्र थे। इसकी रचना अठारह से अठारह के बीच में हुई है। यह बंगाल में नील विद्रोह का आंदोलन का कारण बना। यह बंगाली रंगमंच के विकास का अग्रदूत भी बना। नाटक नील दर्पण में बंगाल में नील की खेती करने वालों का अंग्रेजों द्वारा शोषण, भारतीय किसानों के ऊपर अमानुषिक अत्याचारों की बड़ी भावपूर्ण अभिव्यक्ति हुई है। कोलकाता के नेशनल थिएटर में 1872 में यह नाटक खेला गया, जो कि पहला व्यावसायिक नाटक था। बांग्ला के पहले सार्वजनिक टिकट बिक्री से चलने वाले मंच पर यह नाटक जब 1872 में खेला गया तो एक ओर दर्शकों की भीड़ उमड़ पड़ी और दूसरी ओर अंग्रेजी अखबारों में इस पर बड़ी तीखी टिप्पणी हुई। 1876 में अंग्रेज सरकार द्वारा ड्रामेटिक परफॉर्मेंसेज कंट्रोल एक्ट लाना नील दर्पण जैसे नाटकों की विद्रोही भावना का दमन भी एक उद्देश्य था। इस नाटक का ऐतिहासिक महत्व तो है ही, इसके अलावा तत्कालीन अंग्रेजी शासन में न्याय के पाखंड और पक्षपातपूर्ण व्यवहार पर भी प्रकाश पड़ता है। इसी के साथ आज का सेशन समाप्त होता है। कैसा लगा आप लोग को जरूर बताएं। जय हिंद, जय भारत।